Bills of exchange. तो आज के क्लास के एंड तक अपने को क्या-क्या पता होना चाहिए, राइट? आज के क्लास का अपना ऑब्जेक्टिव है, पहला बात सर मीनिंग क्या है बिल्स ऑफ एक्सचेंज का ये बता दीजिएगा। सेकंड, प्रोमिसरी नोट क्या होता है और दोनों में क्या डिफरेंट होता है, difference between bills of exchange and promissory note, bills of exchange. तीसरा, parties to a bills of exchange, bills of exchange के अंदर में कौन-कौन पार्टी इन्वॉल्व होता है और कैलकुलेशन ऑफ मैच्योरिटी डेट और ड्यू डेट क्या होता है, इसका कैलकुलेशन आज सीखेंगे। एंड पॉसिबल हुआ तो अपने कुछ जर्नल एंट्रीज जो अकाउंटिंग करना है बिल्स ऑफ एक्सचेंज का वो भी आज के क्लास में ट्राई करेंगे कि थोड़ा समझ सके। ये चार तो आज पक्का ही कवर करना है, 1 2 3 4, और fifth is accounting, accounting part अपने जर्नल एंट्रीज जितना समझ पाए आज के क्लास में, नहीं तो ये नेक्स्ट क्लास में कंटिन्यू तो पक्का ही होगा, ये आज के क्लास में कंप्लीट नहीं होगा ये वाला पॉइंट। ओके, तो चलिए बिल्स ऑफ एक्सचेंज स्टार्ट करें। उसके पहले एक बैकग्राउंड लेते हैं, अपने एग्जाम्पल लेते हैं। एक सेकंड प्लीज होल्ड करना गाइस। 5 4, हेलो, three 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 five four seven seven, three three five four seven seven, three three five four, three three five four seven seven. Okay thank you, sorry. ठीक है, तो क्या हुआ, अपने एक एग्जांपल लेते हैं गोलू का और भोलू का। मान लो गोलू है जो अवनी में ही रहता है, राइट, अवनी ऑक्सफोर्ड जो अपना कॉम्प्लेक्स है यहाँ पर बगल में लेक टाउन बांगुड़ में, वहाँ पर रहता है गोलू बोल के एक लड़का। गोलू यहाँ रहता है और भोलू एक और है, वो जो रहता है वो एनएस रोड में रहता है, बड़ा बाजार के साइड में एनएस रोड है, वहाँ पर रहता है। ठीक है, गोलू क्या किया, भोलू को कुछ गुड्स सेल किया, गोलू गुड्स सेल किया भोलू को। पार्टी कौन कौन है, एक है गोलू और एक है भोलू।
आपको एग्जाम्पल बहुत अच्छे से सुनते हुए समझते हुए चलना है, क्योंकि एग्जाम्पल में पूरा चैप्टर खत्म हो जाएगा। Sum solving will only be a formality after that. Okay, तो एग्जाम्पल्स आपको पूरा अच्छे से समझते हुए चलना है। गोलू क्या किया, भोलू को गुड्स सेल किया। जर्नल एंट्री क्या पास किया, टेन थाउजेंड रुपीज का सेल है, मान लेते हैं फर्स्ट नवंबर को सेल किया। फर्स्ट नवंबर को गोलू जर्नल एंट्री पास करेगा, Bholu's account debit to sales account. Okay, and Bholu क्या जर्नल एंट्री पास करेगा, भोलू का जर्नल एंट्री पास क्या करेगा, आप लोग जल्दी से चैट बॉक्स में लिखना। ओके, चलो चैट बॉक्स में लिखना थोड़ा सा डिफिकल्ट अगर होगा तो यहां पे ध्यान से सुनो क्या एंट्री पास करेगा। Purchase account debit to Golu's account, कितना सर, टेन थाउजेंड। ओके, गोलू गुड्स सेल किया भोलू को, कब, फर्स्ट नवंबर को। फर्स्ट नवंबर को जब सेल किया तो क्या एंट्री पास किया, भोलू टू सेल्स। और भोलू अपने बुक्स में क्या जर्नल एंट्री पास किया, परचेज टू गोलू। सर ये वाला बात हम लोग को एकदम क्लियर है, परचेज और सेल्स का एंट्री आप बता रहे हैं हम लोग को, इसके आगे का बात बताइए। अब ऐसा है कि गोलू भोलू से मांगेगा पैसा, राइट, बोलेगा ना सुनो गोलू, गोलू मान लो आई एम द गोलू, तो गोलू बोल रहा है भोलू को, भोलू सुन मेरे को पैसा चाहिए, right, I have sold you ten thousand rupees का goods, now give me ten thousand rupees. Bholu क्या बोलेगा, सुनना गोलू मेरे पास अभी दस हजार रुपया नहीं है। भोलू बोलेगा मेरे पास अभी दस हजार रुपया नहीं है, मैं तेरे को तीन महीने बाद दे दूंगा, थ्री मंथ्स के बाद दे दूंगा, राइट। गोलू बोला आई डोंट ट्रस्ट यू, तुम मेरे को लिख के दे दे, राइट। तो भोलू बोला देख मेरे को लिखना विखना आता नहीं है, तेरे को अगर कहीं पे साइन करवाना है तो तुम करवा ले, हम तेरे को दे देगा तीन महीना बाद पैसा, ठीक है। गोलू क्या किया, गोलू एक डॉक्यूमेंट बनाया, गोलू एक डॉक्यूमेंट बनाया जिसमें डेट लिखा, अमाउंट लिखा, मान लो ट्वेंटी, और फिर लिखा प्रॉमिस टू पे, चलो हम शॉर्ट में लिख रहे हैं, pay on, pay after three months to the holder of the bill. यहां पे कौन साइन किया, यहां पे गोलू अपना साइन करके दे दिया, राइट। ध्यान से देखो इस डॉक्यूमेंट में, ये डॉक्यूमेंट बनाया कौन, प्रिपेयर्ड बाय prepared by Golu. Golu ये डॉक्यूमेंट बना के उसमें डेट लिखा, अमाउंट लिखा टेन थाउजेंड रुपीज और बोला pay after three months to the holder of the bill, और अपना साइन करके भोलू को भेज दिया, भोलू को भेज दिया, राइट। भोलू क्या किया, भोलू लिया हाथ में ये वाला डॉक्यूमेंट को हाथ में लिया और बहुत अच्छे से चेक किया, कन्विंस हुआ और उसके बाद साइन कर दिया, यहां पे एक्सेप्टेंस दे दिया, एक्सेप्टेंस दे दिया, राइट। इसको बोलते हैं भोलू का एक्सेप्टेंस। भोलू अपना साइन अगर दे देगा ना, भोलू अपना साइन दिया, ये बन गया एक लीगल डॉक्यूमेंट, नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट बन गया। There is a negotiable instrument act 1881। Negotiable instrument act बात करता है कि कोई भी बिजनेस में जो ट्रांजैक्शंस होता है ना, वो क्या चीज का लेन देन के साथ हो सकता है, राइट। जैसे कैश के साथ हो सकता है, चेक के साथ हो सकता है, वैसे बिल्स ऑफ एक्सचेंज के साथ भी हो सकता है, प्रोमिसरी नोट के साथ भी हो सकता है। ये सब के बारे में नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट में लिखा हुआ है। तो नाउ जैसे ही भोलू इस डॉक्यूमेंट को साइन किया, ये एक नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट बन गया, एक लीगल डॉक्यूमेंट बन गया। भोलू इस पे साइन करके एक्सेप्टेंस दे करके, जैसे ही भोलू साइन किया ना, इसको बोलते हैं एक्सेप्टेंस। जैसे ही भोलू एक्सेप्टेंस किया, लीगल डॉक्यूमेंट बन गया और फिर वो इसका एक कॉपी गोलू को पकड़ा दिया। अब ध्यान से सुनो, गोलू जो भोलू को ये डॉक्यूमेंट दिया, इसको बोलते हैं ड्रॉइंग अ बिल, इसको बोलते हैं drawing a bill. Golu is the drawer, right, Golu is the seller, जो गुड्स सेल करता है वो Bill of Exchange ड्रॉ करता है, एंड जो गुड्स परचेज करता है उसके लिए लायबिलिटी बनने वाला है, वो बिल एक्सेप्ट करता है, ही बिकम्स द एक्सेप्टर, और इसी को बोलते हैं ड्रॉई। ड्रॉई मतलब Bholu is the drawee, Golu is the drawer, Bholu is the drawee, right. आप लोगों को पता है ड्रॉवर, ड्रॉई, पेयर, पेई। मान लो आई एम द पेयर, तो पेई कौन है? जिसको पैसा मिल रहा है, राइट। आप लोग को डबल ई का कॉन्सेप्ट आई होप क्लियर है। डबल ई कब लगाते हैं? ओके, तो क्या हुआ, इफ आई एम ड्रॉइंग तो I become the drawer and the person who is receiving it becomes the drawee. If I am the payer, हम पे कर रहे हैं तो आई एम द पेयर, जो पेमेंट जिसको मिल रहा है उसको बोलते हैं पेई।
राइट। If I am endorsing, endorsing का मतलब किसी और को दे देना। If I am the endorser, then जिसको हम दे रहे हैं he becomes the endorsee, right. I hope आप लोग को ये लैंग्वेज अच्छे से समझ में आ रहा है। तो sir here Golu becomes the drawer, Bholu becomes the drawee. इस चैप्टर से ना बहुत सारा थ्योरी आता है। This chapter is famous for theory as well. तो आप लोग को ये टर्मिनोलॉजीज एग्जैक्टली इसका क्या मीनिंग होता है, ये क्या आप एग्जांपल देके लिख पाओगे, ये सब में भी आप लोग को बिल्कुल कंफर्ट चलना है, राइट। ओके सर, यहां तक का बात हम लोग को समझ में आ गया। नाउ जैसे ही भोलू इसको साइन किया, ये एक लीगल डॉक्यूमेंट बन गया और नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट में कवर हो गया। बस इसी डॉक्यूमेंट को, इसी डॉक्यूमेंट को बोलते हैं Bill of Exchange. इसी डॉक्यूमेंट को बोलते हैं Bill of Exchange. जो आप लोग को मटेरियल हम देंगे ना, उसमें Bill of Exchange का डेफिनेशन लिखा हुआ रहेगा। वो डेफिनेशन आपको एक बार रीड करना है सिर्फ, और आप लोग को रिलेट करना है जो अभी हम बताएं, जो अभी हम समझाएं, वो क्या आप इजीली उसको कनेक्ट कर पा रहे हो, राइट। जो आप लोग को मटेरियल मिलेगा उसमें जो थ्योरीज लिखा हुआ रहेगा ना, उसका खाली एक रीडिंग देना है, एंड यू शुड फील कि हाँ ये तो हम लोग को पता है, ये तो हम लोग को पता है, राइट। ये वाला फीलिंग आप लोग को एकदम एकदम आना चाहिए, राइट। ओके, तो सर हम लोग को मीनिंग समझ में आ गया कि Bill of Exchange किसको बोलते हैं, ये बात हम लोग को अब क्लियर है। नेक्स्ट बात बताइए सर, प्रोमिसरी नोट क्या होता है? क्या हुआ यहां पर, ये वाला जो आपने एग्जांपल लिए ना, इस एग्जांपल में भोलू कोई डॉक्यूमेंट नहीं बनाया। डॉक्यूमेंट कौन बनाया? गोलू बनाया, और गोलू बना के अपना साइन करके भोलू को दिया और फिर बोला भोलू प्लीज एक्सेप्ट कर लेना, राइट। ऐसा क्यों करना पड़ा? क्योंकि भोलू एक खुद डॉक्यूमेंट नहीं बना पाया। मान लो भोलू भी एक पढ़ा लिखा आदमी है और एक अच्छा आदमी है, तो वो गोलू को नहीं बोलेगा गोलू तुम मेरे को बना के देना, नहीं, वो खुद एक डॉक्यूमेंट बना के साइन करके देगा। क्या करेगा भोलू? नाउ एक डॉक्यूमेंट, अब ये जो डॉक्यूमेंट है ना, ये कौन बना रहा है? ये भोलू बना रहा है। भोलू अब देगा डेट, भोलू देगा डेट, लिखेगा अमाउंट फर्स्ट नवंबर ट्वेंटी, अमाउंट लिखेगा ट्वेंटी थाउजेंड, ट्वेंटी थाउजेंड की टेन थाउजेंड, सॉरी टेन थाउजेंड अपने एग्जाम्पल में, और फिर बोलेगा I promise to pay after three months to holder of the bill, and इसके साथ में ना इसका नाम भी लिख सकता है, गोलू का नाम भी लिख देगा, गोलू का नाम और एड्रेस लिख देगा। इसका आपको सैंपल देंगे, जो आप लोग को थ्योरी मटेरियल देंगे ना, एक सैंपल रहेगा, वो सैंपल आप लोग ठीक से एक बार देख भी लेना। इसमें फिर क्या करेगा भोलू, अपना साइन करके दे देगा। अब यहां पर भोलू जो है ना, ये document, this document is prepared by Bholu, right? So he is the drawer himself, right? ये डॉक्यूमेंट कौन बनाया? भोलू खुद बनाया। बोला I promise to pay after 3 months, और ये वाला डॉक्यूमेंट वो दे दिया गोलू को, और गोलू से क्या वो एक्सेप्टेंस मांगेगा? थोड़ा सोच के देखो। गोलू है ना, डॉक्यूमेंट में साइन करके दिया, बोला कि आ-, आज से 3 महीना बाद 10,000 रुपया देंगे, साइन करा और दे दिया गोलू को, और बोलेगा गोलू तुम मेरे को साइन करके दे, एक्सेप्ट करके दे, क्या जरूरत है, मत साइन करके दे, क्या फर्क पड़ता है। अरे पैसा मिलना किसको है, गोलू को मिलना है, तो गोलू से साइन लेके क्या करेगा? Logically are you clear about this कि प्रोमिसरी नोट के केस में सर जिसको पे करना पड़ता है ना, खाली वो अपना प्रॉमिस को साइन करके दे देता है। और जैसे ही प्रोमिसरी नोट में भी, जैसे ही प्रोमिसरी नोट में भी जैसे ही वो साइन करता है ना, it becomes a legal document, it is covered under negotiable instrument act, right? Even this becomes a negotiable instrument act. Now सबसे primary difference between bill of exchange and promissory note आप लोगों को समझ में आया होगा कि bill of exchange is drawn by the seller and promissory note is drawn by the purchaser, right? In case of bill of exchange, acceptance is required. In case of promissory note, no acceptance is required, right? एक और डिफरेंस आप लोगों को बता रहे हैं, जब गोलू बनाएगा डॉक्यूमेंट तो वो ऑर्डर देगा, I order you to pay, right? Bill of exchange, जब गोलू बिल ऑफ एक्सचेंज बनाएगा तो वो क्या बोलेगा, I order you to pay. और अगर भोलू प्रोमिसरी नोट बना रहा है, भोलू अगर प्रोमिसरी नोट बना रहा है तो वो ऑर्डर नहीं देगा किसी को, वो खुद ही प्रॉमिस करेगा, I promise you to, I promise you that I will pay, right? तो इसका मतलब एक और डिफरेंस क्या है sir, bill of exchange is an order to pay and promissory note is a promise of paying, right? I hope जो मेन तीन डिफरेंस है ये आप लोगों को क्लियर हो गया। बाकी आप लोग को डिफरेंस दिया हुआ रहेगा, एक रीडिंग देंगे तो बाकी भी क्लियर हो जाएगा, राइट? तो अगर अभी हम बात करें यहां पर Golu is the drawer, Bholu is the drawee. Now in the hands of Golu this bill of exchange और promissory note is a bill receivable and for Bholu bills payable. चाहे Bill Of Exchange हो चाहे प्रॉमिसरी नोट हो, अगर Bill Of Exchange है तो गोलू ड्रॉ किया, भोलू एक्सेप्ट किया, उस केस में भी पैसा मिलने, मिलना किसको है, गोलू को मिलना है, तो गोलू के हाथ में वो same Bill Of Exchange is a bill receivable and same वही वाला डॉक्यूमेंट भोलू के लिए क्या है, बिल्स पेएबल है। अगर यही बात अगर हम लोग प्रॉमिसरी नोट में कन्वर्ट कर दे तो प्रॉमिसरी नोट अब कौन बनाया, भोलू खुद बना के साइन करके दे दिया। That promissory note, one document only, that promissory note is a bill receivable in the hands of Golu and bills payable in the hands of Bholu. Golu, Bholu, Golu, Bholu. Please confirm करना सब कोई कि यहाँ तक का बात आप लोग को एकदम क्लियर है क्या? यहाँ तक में अगर आप लोग का कोई भी डाउट है तो I am looking at the chat box now, आप लोग का कोई भी डाउट है तो फटाफट से पूछो। Now any doubt till here, go ahead and ask. Clear है, वेरी गुड, क्लियर है। बाकी लोग अभी तक सबका रिप्लाई आया नहीं है, आई एम वेटिंग। हाँ भैया क्लियर है, very good. Utsav, why are you not replying? मैं को भी क्लियर है, वेरी गुड। हाँ, प्रॉमिसरी नोट को बिल क्यों बोल रहे हैं? हाँ देखो, actually Bill Of Exchange, promissory note दो चीज है, बट अल्टीमेटली जब वो लीगल डॉक्यूमेंट बन जाता है ना, जब वो लीगल डॉक्यूमेंट बन जाता है ना, तो जिसको पैसा मिलना है उसके लिए वो बिल्स रिसीवेबल है, चाहे वो Bill Of Exchange हो चाहे प्रॉमिसरी नोट हो, जिसको पैसा मिलना है उसके लिए वो बिल्स ऑफ बिल्स रिसीवेबल है, और जिसको पे करना उसके लिए बिल पेबल है। In effect it is a receivable and payable का अमाउंट ओनली दैट वी नीड, और उसी का अकाउंटिंग अपने को करना है, राइट? क्लियर करना सबको ही। एक डाउट था, बहुत अच्छा डाउट था, कंफ्यूजन हो सकता है कि सर प्रॉमिसरी नोट को भी आप बिल रिसीवेबल और बिल्स पेबल क्यों बोल रहे हैं? आप क्यों बोल रहे हैं कि सर प्रॉमिसरी नोट जो है ना वो भी एक बार जब एक्सेप्ट हो जाता है, एक्सेप्ट बोल रहे हैं सॉरी, प्रॉमिसरी नोट भी अगर एक बार साइन हो जाता है तो वो एक नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट बन जाता है, और वो वाला प्रॉमिसरी नोट भी गोलू के लिए बिल्स रिसीवेबल है, भोलू के लिए बिल्स पेबल है। तो now the question is sir आप प्रॉमिसरी नोट को बिल क्यों बोल रहे हैं, बिल रिसीवेबल बिल पेबल क्यों बोल रहे हैं? अरे बिल रिसीवेबल बिल पेबल बोलेंगे क्योंकि that is also negotiable instrument and उसका भी अकाउंटिंग एग्जैक्टली सेम होगा जैसे Bill Of Exchange का होता है, राइट? तो जिसको पैसा मिलना है वो उसके लिए बिल रिसीवेबल है, भले ही लीगल टर्म्स में उसको प्रॉमिसरी नोट बोला जाता हो।
ओके ग्रेट। तो प्रोमिसरी नोट भी आप लोग को जो थ्योरी का मटेरियल देंगे ना उसमें अच्छे से लिखा हुआ रहेगा, और बहुत सारा थ्योरी आता है जिसमें differences between bill of exchange and promissory note पूछा जाता है, राइट। आप लोग को लर्न करने का जरूरत नहीं है, बट एक अच्छा रीडिंग देने का एकदम जरूरत है। एक अच्छा रीडिंग आप लोग को मटेरियल से देना होगा, ये आप लोग का होमवर्क रहने वाला है, राइट। नेक्स्ट क्लास जब स्टार्ट करेंगे ना तो पहला 10 मिनट इसका टेस्ट होगा, राइट। एमसीक्यू क्वेश्चंस आप लोग को मिल रहा होगा, आप लोग को आंसर करना रहेगा, तो जो नहीं पढ़ के रखेगा वो आंसर नहीं कर पाएगा। Parties to a bill of exchange, okay, तो parties to a bill of exchange में ना, parties to a bill of exchange में अपने ऑलरेडी बात कर चुके हैं दो पार्टी का, राइट। एक होता है, अब अपने Bill of Exchange के हिसाब से सोचेंगे पूरा अकाउंटिंग। देखो प्रोमिसरी नोट का बात जो होता है इस चैप्टर में वो सिर्फ थ्योरी तक होता है, राइट। अब क्वेश्चन में जितना भी लैंग्वेज यूज हो रहा होगा ना, जब भी ड्रॉवर ड्रॉई बोल रहा होगा ना, आपको सोचना है Bill of Exchange ओनली। आपको यही सोचना है कि सर जो सेलर है ना वो बिल ड्रॉ करता है, जो एक्सेप्टर है ना वो उसको, उसको पेमेंट करना रहता है, उसके लिए बिल्स पेबल है। जो सेलर है वो बिल ड्रॉ करता है, जो परचेजर है वो ड्रॉई है, जो सेलर है उसको पैसा मिलने वाला उसके लिए ऑब्वियसली बिल्स रिसीवेबल होगा, जो परचेजर है ऑब्वियसली उसको पे करना है बाद में तो उसके लिए बिल्स पेबल होगा। आपको अब Bill of Exchange के हिसाब से ही अब आगे का सारा स्टोरी सुनना है। प्रोमिसरी नोट का कॉन्सेप्ट खाली बताना पड़ा क्योंकि थ्योरी में पूछा जाता है। ओके, नाउ कॉन्सेंट्रेट, और बिल्स ऑफ एक्सचेंज का ही मेन पार्टीज को आपको समझना है। Drawer, drawee, third is payee. चलो एक और लिख देते हैं, एंडोर्सी, बैंक। एक एक करके सुनना। Parties, parties to a bill of exchange. एक Bill of Exchange के पूरे ट्रांजैक्शन के अंदर में कौन-कौन से पार्टी इन्वॉल्व है, कौन-कौन इंडिविजुअल इन्वॉल्व है। जो गुड्स सेल करता है वो बिल ड्रॉ करता है और उसी को ड्रॉवर भी बोलते हैं, और इसके लिए this becomes a bills receivable. Okay, जो गुड्स परचेज करता है उसको बाद में जाके पे करना पड़ता है, उसको बिल को एक्सेप्ट करना पड़ता है, इसको बोलते हैं ड्रॉई। ये जनरली हमेशा ही इनफैक्ट परचेजर ही होता है और इसके लिए होता है बिल्स पेबल। ओके, अब ध्यान देना, पेयर कौन है? आप देखो इतने सारे नाम में ना, I have not written anywhere payer. Payer fix है, इस बात को, इस पॉइंट को अच्छे से समझना, पेयर जो है ना वो फिक्स है, पे तो इसको ही करना पड़ेगा चाहे कुछ भी हो जाए। पे कौन करेगा? पे तो जो गुड्स खरीदा उसी को करना पड़ेगा। हाँ, पैसा मिलेगा किसको, पैसा मिलेगा किसको, ये पार्टी टू पार्टी चेंज हो सकता है। कैसे सुनो, आप अभी तक ये सोचोगे और बिल्कुल सही सोचोगे, सर जो गुड्स सेल किया है उसी को पैसा मिलना चाहिए। वेरी गुड, एकदम करेक्ट। जो गुड्स सेल किया है, जैसे कि ड्रॉवर मतलब गोलू, अगर गुड्स बेचा वो है, उसको पैसा अभी तक नहीं मिला तो पैसा इसी को मिलना चाहिए, ड्रॉवर को ही मिलना चाहिए, यही सेलर है और इसी के हाथ में बिल्स रिसीवेबल है, इसी को पैसा मिलना चाहिए। आप एकदम करेक्ट बोल रहे हो, लेकिन ये जो बिल्स रिसीवेबल है ना, ये है transferable instrument, right? Transferable instrument, ये इजीली किसी और को भी दिया जा सकता है, बैंक को जाके दिया जा सकता है, किसी थर्ड पार्टी को जाके दिया जा सकता है। एक ड्रॉवर के लिए, जैसे कि अपने एग्जाम्पल में गोलू के लिए, प्लीज ध्यान से सुनना, गोलू के लिए ये बिल रिसीवेबल एक नोट की तरह है। जैसे 2000 रुपए का नोट है ना, इसके लिए गोलू के लिए ये एक नोट की तरह है। गोलू चाहे तो इसको अपने पास अच्छे से संभाल के रख सकता है और 3 महीना बाद पैसा ले सकता है। गोलू चाहे तो आज ही ये किसी और को दे सकता, बैंक को जाके दे सकता और बैंक को बोल सकता है कि बैंक प्लीज मेरे को पैसा आज ही दे दो ना, बैंक दे देगा थोड़ा सा चार्जेस काट के, वो सब अपने पढ़ेंगे, इसको बोलते हैं डिस्काउंटिंग ऑफ अ बिल, ठीक है, उसको एक बार छोड़ो। गोलू चाहे तो अपने क्रेडिटर को, अपने सप्लायर को, जिससे गुड्स गोलू खरीदता है, ध्यान से समझना, गोलू जिससे गुड्स खरीदता है, गोलू को उसको पे करना पड़ेगा। गोलू चाहे तो उसको पे करने के लिए जो नोट देता ना, 2000 का नोट देता, 2000 का मान लो 5 नोट देता, वो 2000 का 5 नोट देता तो कितना होता, टोटल 10,000 होता। वो 10,000 रुपया कैश में ना देके चाहे तो वो ये बिल रिसीवेबल दे सकता है। तो इसका मतलब गोलू के लिए तो ये एक फ्रीली ट्रांसफरेबल इंस्ट्रूमेंट है जिसको वो नोट की तरह यूज में ले सकता है। इसके लिए तो एक नोट है, राइट। ड्रॉई के लिए कोई नोट नहीं है, ड्रॉई का तो लायबिलिटी है, उसको तो लास्ट में जाके पे करना पड़ेगा, तो इसको तो होल्ड करना पड़ेगा और लास्ट में जाके पे करना पड़ेगा। लेकिन जिसके हाथ में बिल्स रिसीवेबल है वो चाहे तो किसी और को एंडोर्स कर सकता है, बैंक को दे सकता है, किसी थर्ड पार्टी को दे सकता है, राइट।
नाउ इसका मतलब सर पे करने वाला इंसान फिक्स है, जो पे करेगा ना, भोलू पे करेगा, भोलू फिक्स है, भोलू कहीं नहीं जा सकता है, नहीं हिल सकता है, भोलू पे करेगा फिक्स है, ही इज द पेयर। इसीलिए पेयर के बारे में बोलने का जरूरत नहीं है, यहां पे ही बोल सकते हैं ही इज द payer. But sir पेई कौन होता है? पेई वो होता है जिसको पैसा मिलेगा, राइट। पेई कौन होता है? जिसको पैसा मिलेगा। पैसा मिल किसको किसको सकता है सर? अगर ड्रॉवर मतलब गोलू, गोलू अपने पास अगर तीन महीना तक संभाल के बिल को रखे ना, तो Golu can become the payee also, या फिर bank can become the payee, या फिर गोलू का creditor can become the payee. ध्यान से समझो, गोलू के हाथ में क्या है? एक इंस्ट्रूमेंट है बिल्स रिसीवेबल। ये वाला बिल्स रिसीवेबल गोलू चाहे तो ऑप्शन वन रिटेन कर सकता है, मतलब अपने पास संभाल के रख सकता है, चाहे तो बैंक से डिस्काउंट करा सकता है, डिस्काउंटिंग ऑफ बिल बोलते हैं, या फिर क्रेडिटर को एंडोर्स कर सकता है। एक थर्ड, एक लास्ट ऑप्शन भी होता है, fourth option, bill sent for collection. इसको अभी रहने दो, ये अपने बाद में बात करेंगे। बहुत छोटा सा, बहुत ही सिंपल सा चीज है ये, ये अभी अपने बात नहीं करेंगे, इससे फर्क नहीं पड़ता है। Bill sent for collection, right. तो गोलू के हाथ में जो बिल रिसीवेबल है, गोलू चाहे तो खुद अपने हाथ में रख सकता है। अगर वो खुद अपने पास रखेगा तो Golu becomes the payee also, payee is Golu. अगर बैंक से डिस्काउंट करा लेगा तो कौन है पेई? बैंक इज पेई। अगर एंडोर्स कर देगा तो क्रेडिटर इज पेई। बात समझ में आ रहा है आप लोग को कि पेई कोई अलग-अलग इंसान हो सकता है? एक क्वेश्चन आया है, चलो भोलू बिल्स पेबल अपने किसी डेटर को दे के ये बोल सकता है कि डेटर गोलू को दे दे। गोलू बिल्स पेबल अपने किसी, आ, बहुत एक्सेप्शनल केस है, अगर हम प्रैक्टिकली बात करें तो हो सकता है, लेकिन आपको क्वेश्चन ऐसा नहीं मिलेगा, आपको ऐसा क्वेश्चंस नहीं मिलेगा, राइट। ऐसा प्रैक्टिकली हो सकता है क्या? हाँ हो सकता है, होता है।
राइट। बट हालाँकि अभी ये Bill of Exchange जो है ना, ये, ये जो निगल, अ, नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट है as a Bill of Exchange, because of cheque, cheque का चलन इतना जोर का बढ़ गया है पोस्ट डेटेड चेक का कि प्रैक्टिकल लाइफ में अब hardly Bill of Exchange use होता है, बहुत ही कम यूज होता है, ना के बराबर यूज होता है, राइट। अभी अपने थोड़ा सा हिस्ट्री भी पढ़ेंगे इस चैप्टर का, बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर है, स्टोरी के साथ पढ़ने लायक चैप्टर है, बहुत मजेदार चैप्टर है। आई होप आप लोग को मजा आ रहा है। ओके भैया please repeat from drawee. Okay, in prom, yes, in promissory note purchaser is the drawer, correct, एकदम करेक्ट बोल रहे हो। In case of promissory note जो परचेज करता है ना वो प्रॉमिस करता है और वही खुद साइन करके दे देता है, बस कोई का एक्सेप्टेंस का जरूरत नहीं है, तो उस केस में वो खुद ही ड्रॉवर बन जाता है। करेक्ट बोल रहे हैं, बट अपने अब जो आगे का चैप्टर पढ़ेंगे ना वो from the point of view of Bills of Exchange पढ़ेंगे। आप जो बोल रहे हो कि बिल्स पेएबल किसी डेटर को, एक क्या क्वेरी आ रहा है सर, भोलू, भोलू कौन है? बिल्स पेएबल है भोलू के लिए, राइट। Bholu is the drawee. चलो हम ड्रॉई से वापस से स्टार्ट कर रहे हैं, एक रिक्वेस्ट भी आएगी वापस से ड्रॉई से वापस से बताइए। चलिए बताते हैं ड्रॉई से क्या हुआ। भोलू कौन है? भोलू जो गुड्स परचेज किया है, भोलू वो है जो बिल को एक्सेप्ट करके वापस लौटाया है। तो ड्रॉ कौन किया था? ड्रॉ किया था गोलू, और एक्सेप्ट जो किया था उसको बोलते हैं ड्रॉई। तो मतलब Bholu was the drawee, Bholu was the drawee. जो गुड्स परचेज किया, जो एक्सेप्ट किया, एक्सेप्ट करके जो लौटाया उसको बोलते हैं ड्रॉई। और इसके हाथ में है बिल्स पेएबल, एंड ये पेयर है, ये भी फिक्स है कि पेमेंट किसको करना है, भोलू को ही करना है। नाउ यहां पर एक छोटा सा पॉइंट ये आया कि सर जैसे ड्रॉवर गोलू है ना, गोलू, गोलू बिल्स रिसीवेबल को किसी और लोगों को बांट सकता है, दे सकता है, वैसे ही क्या भोलू अपने किसी डेटर को नहीं दे सकता है? क्या भोलू, ध्यान से सुनना, भोलू, भोलू का कोई कस्टमर है? प्लीज बहुत इसको, इस पॉइंट को थोड़ा अच्छे से समझना पड़ेगा। अच्छा पॉइंट है, एक लेवल आगे का पॉइंट है, आपके एग्जाम में से क्वेश्चन नहीं आएगा, बट अगर आप समझोगे तो मजा बहुत आएगा, राइट। भोलू, मान लो I am the Bholu, I am Bholu, मेरे हाथ में क्या है, बिल्स पेएबल है, मेरे को पे करना पड़ेगा, ठीक है, और मेरा कोई कस्टमर भी है जिससे मेरे को पैसा लेना है, right. Now the question is कि सर क्या हम भोलू, क्या भोलू अपना कस्टमर को बोल सकता है कि कस्टमर सुनना, कस्टमर सुनना, तुम तो मेरे को दस हजार रुपया देगा, तुम छोड़ मेरे को दस हजार रुपया मत दे, मत दे, मेरे बिहाफ में ये बिल्स पेबल तुम रख ले और ये बिल्स पेबल तुम पे कर देना, प्लीज पे कर देना। क्या ऐसा कर सकता है? वापिस से रिपीट कर रहे हैं, सुनना।
आई एम भोलू, मेरे हाथ में क्या है, बिल्स पेएबल है, राइट। तो ये बिल्स पेएबल मेरा क्या है, लाइबिलिटी है। ये मेरे को कब पे करना है, तीन महीना बाद पे करना है। ऑल राइट, नाउ मेरे पास एक डेटर भी है, मेरा एक कस्टमर भी है जिससे मेरे को दस हजार रुपया लेना है, ठीक है। हम अपना कस्टमर को जाके क्या ये बोल सकते हैं कि कस्टमर सुनना सुनना यार, तेरे को दस हजार रुपया देना ही है, तुम वो दस हजार मेरे को मत दे, चल मत दे, तुम ये बिल्स पेएबल जो मेरा लाइबिलिटी है ना ये तुम रख ले, तीन महीना बाद तुम पे कर देना। क्या ऐसा कर सकता है? हाँ कर सकता है। प्रैक्टिकली क्या पॉसिबल? हाँ पॉसिबल है, लेकिन आपको इस मेथड का कोई क्वेश्चन नहीं आएगा, राइट ना, इसके ऊपर कोई क्वेश्चन पूछा जाएगा। एक बार कंफर्म कर देना मानवी कि ड्रॉई वाला पॉइंट भी आपको क्लियर है, और देवांश प्लीज क्लियर करना कि ये वाला पॉइंट भी क्लियर है क्या, और बाकी लोग भी अभी तक कोई डाउट है तो पूछो। उदय कंफर्म करना, समझ में आ रहा है क्या अभी तक सब कुछ? खुशी? Okay great, okay now अपने फिर पढ़ रहे थे सर जो गोलू है ना, गोलू के पास ऑप्शन है, वो क्या तो बिल को हाथ में अपने रख के रखे और तीन महीना बाद पैसा कलेक्ट कर ले, या फिर बैंक को जाके आज ही बोले कि बैंक सुनो ना ये बिल रिसीवेबल तुम रखो, you become the holder of the bill. Golu जाएगा बैंक के पास, बोलेगा बैंक सुनो ना ये बिल तुम रख लो, तीन महीना बाद पैसा जब आएगा ना भोलू से वो तुम रख लेना, टेन थाउजेंड रुपीज, मेरे को आज दस हजार रुपया दे दो। बैंक बोलेगा नहीं दस हजार रुपया नहीं देंगे, थोड़ा सा अपना चार्जेस काट के देंगे, राइट, इंटरेस्ट वाला पोर्शन काट के देंगे, तो नाइन थाउजेंड फाइव हंड्रेड दे दिया, राइट। एक तो वो ऑप्शन है। फिर बिल का होल्डर कौन बन जाएगा, बिल किसके हाथ में आ जाएगा, बैंक के हाथ में आ जाएगा। फिर जब भोलू पे करेगा तो किसको करेगा, बैंक को पे करेगा, मतलब जो होल्डर ऑफ द बिल है उसको पैसा मिल जाएगा। नाउ माय क्वेश्चन इज, क्या पेई और ड्रॉवर डिफरेंट हो सकता है? पहले तो क्वेश्चन ये है, first question is, can payee and drawer be same? Can payee, जहाँ पे मार्क कर रहे हैं ना वो देखना, can payee and drawer be same? ये क्या दोनों इंसान ये सेम हो सकता है? Can drawer be the payee also? Can drawer be the payee as well?
Yes, they can be same. Excellent, very good. आप लोग सबका आंसर एकदम करेक्ट है। Great, great. Yes, they can be same and they can be different, right? जो बिल होल्ड करेगा उसको पेमेंट मिलेगा, तो वो पेई बन जाएगा। पेई कौन है? Who receives the payment, receives the payment. जो पेमेंट कलेक्ट करता है उसको पेई बोलते हैं, और जो पेमेंट करता है उसको पेयर बोलते हैं। तो पेयर तो सर हम लोग को पता है कि ड्रॉ ही होगा, भोलू ही होगा, पेयर तो भोलू ही है, और पेमेंट जिसको मिलेगा वो can be someone else also, जिसको पेमेंट मिलेगा उसको पेई बोलेंगे। नाउ अपने ये वाला भी एक्चुअली डिस्कस कर चुके हैं। आपको बोले ना गोलू के पास ऑप्शन है कि अपना क्रेडिटर को दे दे, उसके हाथ में क्या है? अब वापिस से सुनना, गोलू, गोलू के हाथ में बिल्स रिसीवेबल है और गोलू का एक क्रेडिटर है, सप्लायर है, जिससे वो गुड्स खरीदा और टेन थाउजेंड रुपीज उसको पे करना है। I am Golu, I have a bills receivable of rupees ten thousand and also I have a supplier, a creditor, जिसको I have to pay ten thousand rupees. Can I give him this bills receivable and बोले कि ले तेरा पेमेंट हो गया? Yes, I can do that. इस, इस एक्टिविटी को बोलते हैं एंडोर्समेंट। बिल को एंडोर्स कर देना अपना पार्टी को। गोलू क्या किया, अपना पार्टी को ये बिल्स रिसीवेबल दिया और बोला कि सुन, तेरे को दस हजार रुपया चाहिए, तुम दस हजार रुपया तीन महीना बाद मेरा पार्टी से ले लेना, ये बिल रख ले तुम, राइट। दिस प्रोसेस, उसमें हम नाम लिख के देंगे, पार्टी का नाम लिखना पड़ता है, राइट। वो बिल रिसीवेबल जो डॉक्यूमेंट रहता है ना, उसमें एक जगह रहता है, उसमें लिखना पड़ता है कि पे टू दिस पार्टी। अब ध्यान से सुनो, अब ये वाला बिल किसके हाथ में चला गया? मेरे क्रेडिटर के हाथ में चला गया। ऐसे सोचो, एंडोर्समेंट वाला केस बता रहे हैं। गोलू अपना क्रेडिटर को दिया सुनील को, right, endorse, endorse to Sunil. Now Sunil के हाथ में बिल्स रिसीवेबल आ गया, सुनील के हाथ में बिल्स रिसीवेबल आ गया। सुनील क्या कर सकता है? सुनील चाहे तो, सुनील अब चाहे तो अपने पास रख सकता है, सुनील चाहे तो बैंक से डिस्काउंट करा सकता है, सुनील चाहे तो अपने किसी क्रेडिटर को एंडोर्स कर सकता है, राइट। तो मतलब सुनील के पास भी वो सारा ऑप्शन आ गया, एकदम सेम, फ्रीली नेगोशिएबल है, फ्रीली ट्रांसफरेबल है, फ्रीली ट्रांसफरेबल है। गोलू चाहे तो एंडोर्स कर सकता है, मान लो सुनील को एंडोर्स कर दिया। अब सुनील चाहे तो वो भी ये सब कुछ कर सकता है, मान लो सुनील सुरेश को एंडोर्स कर दिया, सुरेश महेश को कर दिया, राइट, एंडोर्स कर सकता है, right. Now who is the endorser? Endorser कौन है जो एंडोर्स कर रहा है? ये वाले ट्रांजैक्शन में Golu is the endorser and Sunil is the endorsee. ये वाले ट्रांजैक्शन में Sunil is the endorser, right, Sunil is the endorser, Suresh is the endorsee. Endorsee मतलब जिसको एंडोर्स्ड बिल मिल रहा है, एंडोर्सर मतलब जो बिल को एंडोर्स कर रहा है, किसी और को दे रहा है, राइट। आई होप आप लोग को एंडोर्सर और एंडोर्सी वाला पॉइंट भी क्लियर है। Transfer of bill to another party, ये दोनों को एक साथ कवर कर रहे हैं, right. Transfer of bill to another party, तो जो ट्रांसफर करता है, transferor is the endorser, transferee is the endorsee. आप लोग को ट्रांसफरर, ट्रांसफरी वाला चीज भी क्लियर होना चाहिए। भोलू को कैसे पता चलेगा कि बिल होल्डर कौन है? बहुत अच्छा पॉइंट है, सुनो, बहुत अच्छा पॉइंट है ये है कि सर जो भोलू है ना, भोलू उसको कैसे पता चलेगा कि किसको पेमेंट करना है, किसको पेमेंट करना है, राइट। इस पॉइंट में हम आएँगे। आप लोग को पर ये क्यूरियोसिटी होना चाहिए और ये क्वेश्चन आप लोग के दिमाग में भी आना चाहिए, ये क्यूरियोसिटी आप लोग के दिमाग में होना चाहिए कि सर अगर इतना सारा पार्टी है, एक बार सोचो, गोलू दिया सुनील को, सुनील दिया सुरेश को, सुरेश दिया महेश को, पेमेंट कौन करेगा? पेमेंट भोलू करेगा। भोलू को क्या सपना आएगा कि there is someone called Mahesh और उसको जाके पे करना है? क्या भोलू को सपना आएगा? ये कैसे होता है? ये जनरली जब ट्रांसफर होता है ना तो प्रॉपर नाम और एड्रेस लिख के दिया जाता है। गोलू जब सुनील को दिया, सुनील जब सुरेश को दिया, सुरेश जब महेश को दिया, ये लोग सबको एक दूसरा को ये इंफॉर्मेशन पास किया कि पेमेंट किससे कलेक्ट करना है, पेमेंट किससे कलेक्ट करना है, राइट। प्रैक्टिकली ये बात सबको कम्युनिकेटेड रहता है। हर एक ट्रांसफर के केस में, हर एक ट्रांसफर के, हर एक एंडोर्समेंट के केस में ना प्रैक्टिकली क्या होता है कि ये बात सुरेश को भी कम्युनिकेट किया गया है। जब सुनील ट्रांसफर किया सुरेश को, मान लो अपने बात कर रहे हैं सुनील टू सुरेश का, सुनील टू सुरेश का, तो सुनील सुरेश को भी बोल दिया कि सुनो सुरेश, ये पेमेंट एक्चुअली करेगा भोलू, भोलू का ये एड्रेस है, ये नंबर है, ये सब कुछ है, भोलू से कलेक्ट कर लेना। और भोलू को भी ये बताया जाता है कि देखो ये बिल अब एंडोर्स है सुरेश को, तो तुमको पे अब सुरेश को करना है। फिर फर्दर अगर सुरेश, सुरेश महेश को करेगा तो अगेन कम्युनिकेशन इज क्लियर, ये कम्युनिकेशन प्रॉपर किया जाता है।
राइट, प्रैक्टिकली। हाउएवर ये अपने क्वेश्चन में रेलिवेंट नहीं है, बट ये क्यूरियोसिटी के साथ आप लोग के दिमाग में ये क्वेश्चन आना चाहिए, राइट, कि सर इतना एंडोर्समेंट का केस होगा, इतना कुछ होगा, सुनील टू, अ, गोलू टू सुनील, सुनील टू सुरेश, सुरेश टू महेश, तो क्या भोलू को सपना आएगा क्या किसको पे करना है? भोलू तो तीन महीना बाद पे करने जाएगा, पे करने के लिए किसको जाएगा? होल्डर ऑफ द बिल कौन है? होल्डर ऑफ द बिल का उसको कैसे पता चलेगा? ये प्रॉपर कम्युनिकेशन पास किया जाता है। हाउएवर इसमें क्या चैलेंज आता है ये अभी अपने डिस्कस करेंगे। तो अपने को सर एंडोर्सर एंडोर्सी भी पता है और हम लोग को बैंक भी पता है। Bank, bank can be a party when the bill is discounted with the bank, right. इसका डिस्कशन ना अपने डिटेल में क्वेश्चंस जब करेंगे तो करेंगे, बस आप, आपको इतना पता होना चाहिए कि there is a party bank also in this whole process when जिसके हाथ में बिल्स रिसीवेबल है वो चाहे तो बैंक से जा करके बिल डिस्काउंट करा सकता है। बिल डिस्काउंट करा सकता है मतलब तीन महीना बाद या दो महीना बाद पेमेंट मिलने वाला है ना, वो पेमेंट चाहे तो आज ही ले सकता है बैंक से जाकर के, बैंक से जाकर के पेमेंट आज ही ले सकता है, उसमें बैंक अपना एक डिस्काउंटिंग चार्जेस काटेगा। बस खाली इतना आपको ये बात अभी ब्रीफली खाली जान के रखो, इसके ऊपर अपने सम्स करेंगे, अच्छा अच्छा क्वेश्चन बनता है इसके ऊपर, बहुत सारा क्वेश्चन बनता है। ओके, तो सर हम लोग को ना अभी कौन-कौन पार्टीज होता है इसके बारे में भी एक अच्छा आइडिया लग चुका है, और अब स्टार्ट हो रहा है बहुत ही इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग, इंटरेस्टिंग भी है बहुत और इंपॉर्टेंट भी है बहुत, वो वाला पॉइंट। उदय आपका रिप्लाई नहीं आ रहा है, सब कुछ समझ में आ रहा है क्या? फटाफट कंफर्म करो, I am waiting. Uday are you there? Yash are you there?
ओके, देखो अब अपने बहुत इंटरेस्टिंग, बहुत मजेदार और बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट पढ़ने वाले हैं, फोकस करके सुनना। Date of drawing, date of acceptance, tenure of the bill. Okay, चलो पहले इसका बैकग्राउंड सुनो। बहुत पुराने जमाने की बात है। क्या होता था, मान लो एक ट्रांजैक्शन हुआ यहां से गुजरात या यहां से राजस्थान, या चलो ये तो बहुत दूर दूर का बात कर दिया आपने, कोलकाता टू राजस्थान, कोलकाता टू गुजरात का बात कर दिए, रहने दो। मान लो कोलकाता में ही, कोलकाता से दुर्गापुर, राइट, दुर्गापुर इज थोड़ा सा डिफरेंट सिटी, थोड़ा सा दूर है, राइट। अगर आज के डेट में आप ट्रैवल करो तो लोकल ट्रेन से दो तीन घंटा चार घंटा लगता होगा, राइट, उतना ही है जर्नी। बहुत पहले जमाने की बात है जब ट्रेन वगैरह नहीं चलते थे, राइट। अपने बात कर रहे हैं नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट जो है ना, वो 1881 का एक्ट है, राइट। और वो एक्ट तो बहुत बाद में बना है, ट्रांजैक्शन तो उसके पहले से होता है, राइट। बहुत पुराना बात कर रहे हैं। समय क्या होता था, अगर दो व्यापारियों के बीच में, दो बिजनेसमैन के बीच में ट्रांजैक्शन होता था, तो वो लोग अगर मान लो तीन महीना बाद पेमेंट करेंगे, दो महीना बाद पेमेंट करेंगे, ऐसा बात मुंह से बोलते थे ना, तो वो लोग एक डॉक्यूमेंट को वो लोग भी साइन करके देते थे, उसको उस समय बोला जाता था हुंडी। ध्यान से सुनना, स्टोरी बहुत इंटरेस्टिंग है। उसको बोला जाता था हुंडी, राइट। मान लो उस समय वापस से flashback to very old years, very old years, मान लो गोलू है, भोलू है। गोलू है कहां पर? अवनी ऑक्सफोर्ड में। अवनी ऑक्सफोर्ड मतलब lake town Bangur area in Kolkata, okay. And Bholu कहां पर है? मान लो दुर्गापुर में है। थ्री फोर इयर्स का आज के डेट में ट्रेन से जर्नी है, उस टाइम पे दो दिन तीन दिन का दूसरे तरह से, क्या तो पैदल या फिर बुलक कार्ट से कैसे भी जर्नी करना पड़ता था। इतना पुराना बात कर रहे हैं, राइट। बहुत स्ट्रगल करके जैसे तैसे वहां पहुंचा जाता था। दो दिन लगता था यहां से दुर्गापुर जितना जर्नी में, ट्रेन वगैरह नहीं था, सोच लो कैसे पहुंचता था, राइट। तो गोलू गुड्स सेल किया, गुड्स बेच दिया, किसको? भोलू को, दुर्गापुर में। कब? बहुत पहले, बहुत पहले मतलब मान लो 1800 का बात कर रहे हैं अपने, एटीन सेंचुरी का बात कर रहे हैं, ओके। तो क्या हुआ, वापस से दस हजार रुपया का गुड्स बेचा और दस हजार रुपया जब चाहिए था तो भोलू बोला कि हम तो तीन महीना बाद देंगे, राइट। उस समय क्या होता था, उस समय भी एक डॉक्यूमेंट साइन होकर के हाथ में लिया जाता था। जब गुड्स, गुड्स भेजते थे, गुड्स के साथ गुड्स जब डिलीवर हो जाता था तो बाई पोस्ट या फिर आ करके कैसे भी एक डॉक्यूमेंट साइन करके दिया जाता था जिसको बोलते थे हुंडी, राइट। फिर क्या आता था, उसका ड्यू डेट आता था। तीन महीना बीत गया, मान लो तीन महीना बीत गया, अब तो पेमेंट करना पड़ेगा। पेमेंट करने के लिए भोलू क्या करता था, दुर्गापुर से चल के कोलकाता आता था, अवनी ऑक्सफोर्ड में आता था, राइट, कॉम्प्लेक्स में आता था। उस कॉम्प्लेक्स में गोलू क्या करता था ना, गोलू सोचता था, राइट, उस समय के लोग बहुत अच्छे भी होते थे। क्या करता था गोलू, उसके लिए एक अलग से कमरा बुक करके रखता था। उस समय तो कमरा वमरा भी बहुत इजी, बहुत सस्ता मिलता था ना, राइट, इतना तो एक्सपेंसिव नहीं होता था। एक होटल बुक करके रखता था, मान लो अवनी ऑक्सफोर्ड के अंदर ही कोई गेस्ट हाउस छोटा सा है वो बुक करके रखता था, राइट, बहुत छोटा सा नॉमिनल सा चार्जेस लगता था उस समय, राइट। वो जगह बुक करके रखा है कि भोलू इतना दूर से दो दिन तीन दिन ट्रेवल करके आएगा तो बेचारा थक जाएगा, उसको एक दो दिन यहाँ रेस्ट करवाएँगे, राइट, रेस्ट करवाएँगे। भोलू आया ड्यू डेट पे। ड्यू डेट कैसे पता चलेगा सर, समझना। अगर अभी एक बार एग्जांपल ले रहे हैं, अगर फर्स्ट नवंबर 2020 को ट्रांजैक्शन हुआ और अपने बोल रहे हैं sir three months is the tenure, three months is the tenure, मतलब तीन महीना बताओ कब होगा। फर्स्ट नवंबर से थ्री मंथ्स, फर्स्ट दिसंबर ट्वेंटी, फर्स्ट जनवरी ट्वेंटी वन, फर्स्ट फरवरी ट्वेंटी वन, मतलब फर्स्ट फरवरी ट्वेंटी वन, फर्स्ट फरवरी ट्वेंटी वन। भोलू ट्रेवल किया, दो तीन दिन उसको लगा और वो पहुँचा कब, फर्स्ट फरवरी ट्वेंटी वन को पे करना था। मान लो इतना जर्नी करते करते उसको लगा एक दिन तो वैसे ही डिले हो गया, दो, दो फरवरी को तो वो पहुँचा, सेकंड फरवरी को तो वो पहुँचा, राइट। आपने ये ट्वेंटी वन लिख रहे हैं ना, इस ट्वेंटी वन को एक बार के लिए मान लो सेवनटीन ट्वेंटी और सेवनटीन ट्वेंटी वन, राइट, नॉट ट्वेंटी ट्वेंटी और ट्वेंटी ट्वेंटी वन, राइट, इतना पुराना बात कर रहा है। इतना लंबा जर्नी करके वो बेचारा पेमेंट करने आया, थक गया, उसको गोलू क्या किया, उसके लिए इंतजाम किया खाने पीने का, रहने का, एक दो दिन उसको ठहराया, फिर एक दो दिन बाद जाकर के वो अपना पेमेंट वाला काम किया, राइट। इस पूरे प्रोसेस के अंदर में ऑन एन एवरेज थ्री डेज एक्स्ट्रा लग जाता था। डेट एक्चुअल में क्या है, फर्स्ट फरवरी, बट ये दो तीन दिन आम बात था, लोग इतना ट्रेवल करके आ रहे हैं, एक दो दिन रुक रहा है, उसके बाद सेटलमेंट हो रहा है, राइट। लोग इस प्रोसेस को 3 दिन का कुशन दे देते थे, लोगों में ठहराव था, इतना हड़बड़ी नहीं था कि नहीं पहले पेमेंट करिए ऑनलाइन पे करिए, वैसा वाला दुनिया नहीं था, इतना हड़बड़ी वाला दुनिया नहीं था, राइट। तो ये प्रोसेस में क्या हो गया, फोर्थ फरवरी 1721 एक्चुअल में डेट होता था क्या, इन इफेक्ट कभी एक दिन आगे कभी एक दिन ज्यादा होता था, राइट। तो ऑन एन एवरेज जब नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट बना, जब नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट बना, आपने बात कर रहे हैं 1881 का, राइट। तो इस नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट में इनफैक्ट आप लोग आगे जाके भी जब पढ़ाई करोगे, इंडिया में जितना भी एक्ट कानून बनता है ना, वो अपने इंडियन ट्रेडिशन को हमेशा ध्यान में रखता है, राइट। आप इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट और भी बहुत सारा जब लॉ पढ़ोगे बाद में अपने हायर स्टडीज में, तो आप देखोगे पाओगे हमेशा इंडियन एक्ट जितना भी लॉ बना हुआ है ना, वो इंडियन ट्रेडिशन को एक पहचान देता है, इंडियन ट्रेडिशन का ध्यान रखता है। तो ये ट्रेडिशन था, आप समझ रहे हो, 3 दिन का डिले होना एक ट्रेडिशन था, राइट। इस ट्रेडिशन को ध्यान में रखते हुए नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट में इस बात को मान्य दिया गया, मान्यता रखा गया और 3 डेज एज ग्रेस अलाउ किया गया, 3 डेज ऑफ ग्रेस अलाउ किया गया, राइट। ग्रेस डेज बोलते हैं इसको, ग्रेस डेज। ये नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट में भी लिख दिया गया। सरप्राइजिंगली नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट में उस समय जो लिखा गया वो आज तक चेंज नहीं हुआ है। आज भी 3 डेज ऑफ ग्रेस अलाउड है, आज भी 3 डेज ऑफ ग्रेस अलाउड है। तो अपने को जब मैच्योरिटी डेट या ड्यू डेट कैलकुलेट करना होगा, मैच्योरिटी डेट या ड्यू डेट कैलकुलेट करना होगा, तो जो भी आपका डेट एक्चुअल में आ रहा होगा ना, उसमें प्लस थ्री कर देना, उसमें प्लस थ्री कर देना, राइट। अब इसमें भी देयर इज अ स्टोरी। मान लो बिल भी 3 तरह का होता है, टाइप्स, ठीक है, bill after date, bill after sight और एक बोलते हैं bill on demand. Bill after date, bill after sight, bill on demand. Bill after date का ड्यू डेट कैलकुलेट होता है from the date of, from the date of drawing the bill, from the date of drawing the bill. Due date is calculated from the date of drawing the bill. Bill after sight का मतलब बिल जिस दिन एक्सेप्ट हुआ था ना उस दिन से डेज काउंटिंग करेंगे। यहां पे भी एकदम due date is calculated from the date of, from the date of acceptance. Bill on demand में नो ग्रेस डेज, नॉर्मली हमेशा ग्रेस डेज ऐड होगा। हाउएवर देयर कैन बी इस तरह का इंस्ट्रूमेंट बन गया जिसमें एकदम स्ट्रिक्टली बोल दिया, ड्रॉवर एकदम स्ट्रिक्टली बोल दिया नहीं कोई ग्रेस डेज नहीं देंगे। होते हैं कुछ लोग बेरहम, नहीं देंगे 3 दिन, तो उसको बोलते हैं bill on demand, right. Bill on demand मतलब जो डेट है जिस दिन मांगेंगे बस देना पड़ेगा, जब मांगेंगे तब दे दोगे, कोई ग्रेस डेज का बात नहीं होगा, राइट। इट इज पॉसिबल, आपको क्वेश्चन में कभी-कभी पूछ लेता है, बट नॉर्मली जब भी क्वेश्चन आएगा आपको 3 डेज ऑफ ग्रेस ऐड करना है। आई होप आप लोग को यहां तक का स्टोरी क्लियर है। अगर स्टोरी क्लियर है तो बोलो, तब अपने कैलकुलेशंस में मूव करेंगे, अपने फिर केसेस, केस 1 2 3 4 लेकर के अलग-अलग एग्जांपल लेकर के बात करेंगे। पहले मेरे को यह बात बताओ कि सर ये वाला जो आप स्टोरी बताएं ये बिल्कुल क्लियर है, bill after date, bill after sight वगैरह का मतलब भी क्लियर है। बिल ऑन डिमांड के केस में सर कोई ग्रेस डेज नहीं होता, जैसे ही पैसा मांगेंगे वैसे ही देना होगा। और 3 डेज ऑफ ग्रेस का क्या स्टोरी है? बिल ऑफ साइट में तो फिर लेट से एक्सेप्ट करेगा ड्रॉई, ऐसा नहीं होता है। जो ड्रॉ करेगा ना वो उसके पीछे पड़ा रहेगा, राइट। हो सकता है कि गुड्स डिलीवरी ना करे, राइट। हो सकता है बिल इसमें द क्वेश्चन इज सर बिल आफ्टर साइट के केस में तो ऐसे तो फिर वो डिले करता रहेगा, एक्सेप्ट ही नहीं करेगा। ऐसे थोड़ी ना होता है, एक्सेप्ट नहीं करेगा ना तब तक वो नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट बना ही नहीं। हो सकता है ड्रॉवर जो कि गुड्स का सेलर है ना वो बोल दे कि भाई तुम अगर साइन करके देगा ना, तुम एक्सेप्ट करके देगा तभी गुड्स डिलीवर करेंगे, नहीं तो नहीं करेंगे, राइट। तो ये सब प्रैक्टिकली चलता है। 3 डेज बिल ऑफ डिमांड में भी ऐड करना है, नहीं करना है। बिल ऑफ डिमांड में 3 डेज ऑफ ग्रेस ऐड नहीं करना है, नो ग्रेस डेज, राइट। ये ट्रेडिशन को नहीं मानता है, बोला भाड़ में जाए, मेरे को तो जब पैसा जो डेट है उस पर चाहिए। ओके, यहां तक का बात अगर क्लियर है, स्वयं कंफर्म कर रहा है, यस भैया क्लियर है, आप आगे का बात करिए। एंड बाकी लोग भी फटाफट से कंफर्म करो, क्या आगे का बात करें? Yes, Manvi has also confirmed, Roshni has also confirmed, great. Garima आप भी कंफर्म करिए।
Okay, today bill of demand दिया तो टुमारो ले लेगा, नहीं ऐसा नहीं है। बिल ऑन, बिल ऑन डिमांड में भी है ना डेट रहता है, ओके, तो ऐसा नहीं होता है। प्रैक्टिकली जो बात सही है ना वही होता है। आपको बस इतना समझना है कि बिल ऑन डिमांड में सर ग्रेस डेज ऐड नहीं होता है। ओके, चलो अब कैलकुलेशंस का बात करेंगे, आप लोग को बात समझ में आ गया। Date of drawing first November 20, 3 months, sorry date of acceptance is मान लो fifth November 20, right. Currently we are discussing bill after date. अभी सिर्फ बिल आफ्टर डेट का बात करो। बिल आफ्टर डेट में हम लोग को डेट ऑफ एक्सेप्टेंस देखना ही नहीं है, हम लोग को सिर्फ बिल आफ्टर डेट बताइए, डेट ऑफ ड्राइंग बताइए सर, और टेन्योर बताइए। मान लो टेन्योर इज 3 मंथ्स, बताओ ड्यू डेट। अच्छा इसमें एक और पॉइंट पहले सुन लो, ड्यू डेट किसको बोलते हैं ना, ड्यू डेट नॉर्मली अगर एकदम टेक्निकल बात करें, एकदम टेक्निकल बात करें अगर, ड्यू डेट का मतलब डेज ऑफ ग्रेस ऐड बिना किए बोलो, और डेट ऑफ मैच्योरिटी में 3 दिन ऐड करके बोलता है ये डेट ऑफ मैच्योरिटी है। बात समझ में आ रहा है? अगर एकदम टेक्निकल वर्ड का बात करें, ड्यू डेट का मतलब without adding days of grace, 3 दिन ऐड करे बिना जो डेट आता है ना उसको बोलते हैं ड्यू डेट, और फिर उसमें प्लस 3 करते हैं तो उस, वो जो डेट आता है उसको बोलते हैं डेट ऑफ मैच्योरिटी, बस इस दिन बिल मैच्योर हो गया, राइट। लेकिन, लेकिन आप क्वेश्चंस में देखोगे प्रैक्टिकली भी due date and maturity date जो टर्म है ना वो इंटरचेंजेबली यूज होता है, इंटरचेंजेबली यूज होता है। आपसे अगर एग्जाम में थ्योरी पूछता है ना ड्यू डेट का थ्योरी बोलो, तो उसमें आप डेज ऑफ ग्रेस का कहानी भी लिखोगे, डेट ऑफ मैच्योरिटी अगर पूछा तो उसमें भी आप डेज ऑफ ग्रेस का कहानी लिखोगे, राइट। तो अगर एकदम टेक्निकल बात करें सर ड्यू डेट में एकदम टेक्निकल अगर बात करें तो डेज ऑफ ग्रेस ऐड नहीं होता है, बट इन दोनों वर्ड इंटरचेंजेबली यूज होता है, इसीलिए अगर एग्जाम में ड्यू डेट या मैच्योरिटी डेट में दोनों में से कुछ भी पूछे चाहे, हम लोग को पूरा एक्सप्लेन करना है विद डेज ऑफ ग्रेस वगैरह लेकर के एग्जाम्पल देके, राइट।
ओके, तो अभी मेरे को इसमें बताना, अगर फर्स्ट नवंबर is the date of drawing, एक नवंबर को बिल ड्रॉ हुआ है और three months is the tenure, then what is the date of due date और मैच्योरिटी डेट। अपने इंटरचेंजेबली बात करेंगे, ड्यू डेट और मैच्योरिटी डेट, राइट। तो देखो इसको कैसे करना है, फर्स्ट नवंबर इलेवन बहुत इजी है, राइट, फर्स्ट नवंबर ट्वेंटी बहुत इजी है, आप लोग फटाफट से आंसर दे दीजिए। Plus three months, plus three months करेंगे तो कितना आएगा, फर्स्ट नवंबर से दिसंबर जैन फेब, मतलब first February twenty plus grace days three days add कर दिए, तो इसको बोलते हैं ड्यू डेट या डेट ऑफ मैच्योरिटी। क्या हुआ, fourth February twenty, fourth February twenty one, sorry twenty one, correct, एकदम करेक्ट आंसर आप लोग का फोर्थ फरवरी ट्वेंटी वन, बहुत लोग आंसर दिया है, एब्सोल्युटली करेक्ट, एक्सेलेंट। बाकी लोग जो लोग आंसर नहीं दिया है अभी तक, समझ में नहीं आया क्या? काफी लोग आंसर दे दिया है, करेक्ट एकदम, ग्रेट। चलो नेक्स्ट पॉइंट, मान लो first November twenty is the date of drawing and बोल रहा है नाइंटी डेज, नाइंटी डेज बोल रहा है, तब बताना कैसे होगा। मेरे साथ में देखो, राइट, टेन्योर का मतलब duration of the bill, tenure of the bill का मतलब ड्यूरेशन ऑफ द बिल, कितना टाइम का बिल है उसको टेन्योर बोलते हैं। ओके, तो डेट ऑफ बिल क्या है, date of bill is first November twenty plus ninety days कर दो तो बताओ कितना आएगा। देखना बहुत ध्यान से मेरे साथ में, नाइंटी डेज कैसे ऐड करोगे, राइट। आप लोग को आंसर नहीं देना है, सुनना है बहुत फोकस के साथ। अब जो बोल रहे हैं सुनो। <laughs> अगर नाइंटी डेज बोलेगा ना तो अब अपने मंथ के हिसाब से कैलकुलेशन नहीं करेंगे, अब हम लोग को डेज के हिसाब से कैलकुलेशन करना पड़ेगा। डेज के हिसाब से सर कैसे होगा बताइए थोड़ा, सुनो। डेज के हिसाब से अगर फर्स्ट नवंबर से स्टार्ट हो रहा है तो फर्स्ट नवंबर को रहने दो, फर्स्ट नवंबर को काउंट मत करो। Second November is the first date, second November से पूरा नवंबर निकल गया तो कितना डेज हुआ? नवंबर का नंबर ऑफ डेज बताना, नवंबर का नंबर ऑफ डेज ट्वेंटी नाइन, राइट, क्योंकि नवंबर में सर 30 डेज होता है, उसमें से फर्स्ट नवंबर तो डेट ऑफ ट्रांजैक्शन था, उसको काउंट मत करिए, बचा कितना 29 डेज, उसको सर काउंट कर लिया 29 डेज। दिसंबर में कितना डेज होता है, 31 डेज, पूरा काउंट कर लो। दोनों का टोटल देखो कितना आ रहा है, अभी तक 60 डेज हुआ है। हम लोग को जाना कहां पर है, हम लोग को जाना है 90 डेज पर। इसका मतलब सर 60 हुआ, अब जनवरी में आ गए हम लोग, राइट। अब जनवरी में सर कितना डेज है, 31 डेज है, बट हम लोग को जरूरत कितना है, सिर्फ प्लस 30 करने का जरूरत है, राइट। इसका मतलब सर 90 डेज अगर ऐड कर दें तो थर्टीएथ जनवरी 21 होता है, thirtieth January 21 plus grace days, 3 grace days अगर ऐड कर दें तो ये कितना आता है बताओ, थर्टी फर्स्ट जनवरी और first February, second February, second February 21 is the due date. मेरे को एक बार आप लोग फटाफट से प्लीज कंफर्म करो कि सर ये सेकेंड फरवरी 21 हम लोग को एकदम एकदम क्लियर है। नहीं, फिफ्थ फरवरी 21 नहीं होगा, फिफ्थ फरवरी 21 नहीं होगा। कैसे होगा? फर्स्ट नवंबर को काउंट नहीं किए, 29 days of November, 31 days of December, total हुआ 60 डेज, राइट। चाहिए था 90 डेज, तो और 30 डेज ऐड किए तो थर्टीएथ जनवरी तक पहुंचे। थर्टीएथ जनवरी में और अगर 3 डेज ऐड करेंगे तो सेकेंड फरवरी ही तो हो रहा है। रोशनी कंफर्म करना, क्या सेकेंड फरवरी क्लियर है क्या? When tenure given in months, calculation will be in months, ignoring the number of days in the month.
When tenure is given in terms of days, calculation will be in days, right? ये था नोट नंबर 1, ये है note number 2, note number 3, do not count the date of transaction, count the, चलो इतना ही एनफ है, राइट? तो जिस दिन ट्रांजैक्शन हुआ फर्स्ट नवंबर को वी डिड नॉट काउंट, चाहे मंथ से कैलकुलेट किए, right? Do not count the, जिस दिन ट्रांजैक्शन हुआ उस दिन को काउंट मत करो, सिंपल सा बात है। ओके, कौन सा टाइप का बिल ही बिल है ये दिया होगा क्वेश्चन में, अगर दिया होगा ना तब तो क्लियर है, अगर नहीं दिया हुआ रहेगा ना तो अपने को हमेशा बिल आफ्टर डेट ही मानना है। क्वेश्चन इज, और अपने फाइव, फाइव सेवन मिनट्स का और क्लास है, खाली 5-7 मिनट का और क्लास है, ओके, तो इतना जल्दी जाने का जरूरत नहीं है, 5-7 मिनट और बैठो। कभी-कभी क्या होता है, जो ड्यू डेट अपने कैलकुलेट करते हैं, if the due date falls on a holiday, holiday का मतलब सर बताइए ना, जैसे Independence Day, Republic Day, Mahatma Gandhi Jayanti, right, all these days are public holiday, right? If the due date falls on a public holiday, even Sunday is a public holiday, right? That means all Sundays, 15th August, 26th January, 2nd October, all these are public holidays. If the due date falls on a public holiday, the preceding day becomes the due date or date of maturity. If due date is a public holiday, इसका मतलब 26th January, 15th August, right, etc., then preceding day becomes the date of maturity or due date.
If due date is a sudden holiday, then next day becomes the date of maturity or due date, right? हाँ, आप लोग को अज्यूम नहीं करना है, गुड पॉइंट। आप लोग को सिर्फ अगर पब्लिक हॉलिडे 26 जैन, 15 अगस्त ये सब अगर फॉल हो रहा होगा ना, तभी आपको दिमाग लगाना है। अगर संडे पड़ रहा है तो आप लोग को दिमाग नहीं लगाना है, राइट? आप सब वर्किंग डे मानोगे, आप कोई पब्लिक हॉलिडे अज्यूम नहीं करोगे अनलेस 15 अगस्त, 26 जनवरी या 2 अक्टूबर पड़ रहा हो, राइट? तो आप लोग ये तीन ही याद रखो, राइट? आप लोग को ये तीन ही याद रखना है कि सर अगर ड्यू डेट हम लोग के कैलकुलेशन में अगर 15 अगस्त पड़ा, अगर 2 अक्टूबर पड़ा, अगर 26 जनवरी पड़ा, तो हम लोग एक दिन पहले वाला ले लेंगे। क्या ले लेंगे? हम लोग 25 जनवरी ले लेंगे, 25 जनवरी ले लेंगे, हम लोग 1 अक्टूबर ले लेंगे, हम लोग 14 अगस्त ले लेंगे, राइट? और अगर सर अचानक से कोई इमरजेंसी हॉलिडे हो गया, राइट, उस दिन नोटबंदी अनाउंस कर दिया, राइट, उस दिन, उस दिन मान लो कोई अचानक से कोई इलेक्शन का डे फॉल हो गया, उस दिन लॉकडाउन हो गया, right, then next day, next working day becomes the due date और the date of maturity. Public holiday भी तो बहुत सारा है, नहीं पब्लिक हॉलिडे आप लोग को बस ये तीन पता होना चाहिए, ओके। नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट में जिसको पब्लिक हॉलिडे माना गया आपने वही मानेंगे, राइट? ऐसे तो बहुत सारा हॉलिडे है, राइट? तो public holiday when we are saying, जो नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट, इंस्ट्रूमेंट एक्ट जिसको रिकॉग्नाइज करता है खाली वही पब्लिक हॉलिडे है। तो आप लोग को सिर्फ ये तीन ही पता होना चाहिए, ओके। तो जो मटेरियल डाउन अपलोडेड रहेगा ना, उसमें जो प्रैक्टिस क्वेश्चंस है, प्रैक्टिस क्वेश्चन का पहला दो क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 1 एंड क्वेश्चन नंबर 2 will be on the calculation of due date और अ मैच्योरिटी डेट। वो आप लोग का होमवर्क रहने वाला है, प्लीज अंडरस्टैंड, वो आप लोग का होमवर्क रहने वाला है। जो मटेरियल अपलोड करेंगे उस मटेरियल में जो क्वेश्चन नंबर 1 और क्वेश्चन नंबर 2 जो होगा, that will be based on the calculation of due date and the calculation of maturity date, right? In that those two questions are your homework. आज के क्लास से आप लोग का कोई भी डाउट है तो पूछिए। आज के क्लास में अपने जर्नल एंट्री स्टार्ट नहीं कर पाए, अपने नेक्स्ट क्लास में स्टार्ट करेंगे। क्या? अकाउंटिंग एंट्रीज, ये नेक्स्ट क्लास में कवर करेंगे। ये 4 पॉइंट्स का डिस्कशन अपना क्लियर है, इसके ऊपर कुछ क्वेश्चंस प्रैक्टिस करना और आप लोग को मटेरियल का थ्योरी मटेरियल रीड करके रखना है, थ्योरी मटेरियल आप लोग को पढ़ के रखना है और 2 question on the calculation of date of maturity आप लोग को सॉल्व करके रखना है। ये आप लोग का होमवर्क है।
होमवर्क क्या है? Read theory notes, question number 1 and question number 2 of practical material. आज के क्लास से अब आप लोग का कोई भी डाउट है तो आप लोग पूछ सकते हो। Any doubt from today's class? और नहीं तो कंफर्म करो कि आज के क्लास में सब क्लियर है। ओके, चलो आज वाला नोट्स ग्रुप में।